नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं उन सब स्क्रिप्ट्स की जो अभी आपके सामने राइट हैंड साइड पर मेंशन है। इन सब में हम सबसे पहले बात करेंगे B T C U S D T bitcoin की, उसके बाद हम चलेंगे crude oil, copper, Nifty, zinc, silver, natural gas और सबसे एंड में हम बात करेंगे गोल्ड यूएसडी की। तो आइए हमेशा की तरह शुरुआत करते हैं B T C U S D T bitcoin से। दोस्तों, बीटीसी में जिस तरीके का एक ट्रेंड देखा जा रहा है उसमें आ, कल हमने जो डिस्कस किया था वो कुछ इस तरीके का था कि प्राइसेस अपने आप को एक इंट्राडे स्ट्रेंथ के साथ होल्ड किए हुए हैं और जिसमें ये था कि मार्केट में सबसे पहली तो यही चीज़ थी कि शॉर्ट सेलिंग को अवॉइड करना चाहिए और ये पॉसिबिलिटी नज़र आ रही थी कि मार्केट अपने रिवर्सल लेवल को जो twenty nine thousand triple seven पे था, मार्केट उसे टेस्ट करने की भी कोशिश कर सकता है। कल बीटीसी में एक अच्छी स्ट्रेंथ देखी गई, प्राइसेस आफ्टरनून सेशन के बाद से एक ग्रोथ दिखाने लग गए, जिस ग्रोथ को मार्केट ने बिल्कुल एंड तक कंटिन्यू रखा और एक हाई प्राइस जो मार्केट ने कल टच किया तीस हज़ार दो सौ चवालीस डॉलर का यहाँ पर, ठीक है, यहाँ तक मार्केट आया, फिर एक सडन एक करेक्शन और अभी मार्केट थोड़ा सा नीचे और अभी जो प्राइसेस जहाँ ट्रेड कर रहे हैं वो प्राइस इसके रिवर्सल लेवल के बिल्कुल करीब है। मतलब जहाँ पर मार्केट ने एक रिवर्सल दिखाया था कि जिस ट्रेंड में अभी तक हम एक वीकनेस देख रहे थे उसमें अब एक स्ट्रेंथ के बन जाने के चांसेस आए हुए हैं। तो अब आगे क्या किया जा सकता है, किस तरीके से मार्केट में हम बीटीसी को देखें, उस पर अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। बीटीसी के प्राइसेस आगे कंटिन्यू करते हुए ऊपर जाने की कोशिश करेंगे, इसकी एक्सपेक्टेशन अभी की जा रही है, जिसमें जो फ्रेश लेवल्स नज़र आ रहे हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ है, एक इंट्राडे का सपोर्ट लेवल है twenty nine thousand six hundred, जो मार्केट ने इस करेक्शन में भी अभी तक तो ब्रेक करा नहीं है। ब्रेक हो जाएगा तो उसके बाद देखा जाएगा, पर इसका ब्रेक होना अभी बहुत इजी नहीं लग रहा है। ऊपर में मार्केट में हो सकता है कि आज इस हाई प्राइस को मार्केट ब्रेक ना करे, पर आने वाले दिनों में ये जो ग्रोथ है इसकी वो कंटिन्यू रह सकती है, इसकी एक्सपेक्टेशन है। शॉर्ट सेलिंग को हर हाल में अवॉइड करना चाहिए अभी भी, क्योंकि अभी आ, मार्केट ने रिवर्सल लेवल ब्रेक करा है कल ही, तो एकदम से कोई ट्रेंड में चेंज आ जाएगा वो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। प्राइसेस जहां पर पहला सपोर्ट दिखा रहे हैं वो उनतीस छः सौ है, उसके बाद जहां पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मार्केट दिखा रहा है वो प्राइस है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड फिफ्टी। इस प्राइस का ब्रेक करना भी मार्केट के लिए मुश्किल हो सकता है। इसे अगर मार्केट ब्रेक करता है फिर जो प्राइस है वो रिवर्सल लेवल है वो रहेगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ पे। यहाँ पर जो मार्केट ने आ, ये मेरे ख्याल से कौन सा सेशन था, ये मंडे का था, मंडे के सेशन में जो लो प्राइस टच करा था, इसी को हम एक रिवर्सल के तरीके से कंसिडर कर रहे हैं।
प्राइसेस ऊपर आ गए हैं और इस ऊपर आने में आप अगर देखेंगे थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम में प्राइसेस नीचे, ऊपर, नीचे, फिर मार्केट ने इस हाई प्राइस को भी ब्रेक करा, पर सस्टेनेबिलिटी ऊपर के लेवल्स पे बहुत ज़्यादा भी देखने को नहीं मिली है। एक बार डेली टाइम फ्रेम पे हम देखते हैं मार्केट में जिस तरीके का ये तेज़ी देखी गई थी उसके बाद धीरे धीरे कैंडल्स जो है वो अपने आप को नीचे लाती रही और इसमें रीज़न यही था कि मार्केट अपने जो रिवर्सल लेवल डाउन साइड का था उसके नीचे मार्केट अपने आप को होल्ड किए हुए था। अभी एक तेज़ी बनी है और मार्केट जो है वो धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश करता हुआ नज़र आ सकता है आने वाले दिनों में, ठीक है। तो ये लेवल्स हैं जो इम्पोर्टेंट है और इसमें दो चीज़ और दो लेवल और हैं जो इम्पोर्टेंट नज़र आ रहे हैं। पहला 29,650, ये इंट्राडे का एक बाइंग जोन है। इसे अगर अगर इसके भी नीचे आता है मार्केट 550 तक आता है तो ये सेकंड बाइंग जोन है, ठीक है। इन दोनों को हम उनतीस हज़ार पचास के स्टॉप लॉस के साथ बाइंग में रख सकते हैं। ये थोड़ा सा पोजिशनली भी काम कर सकते हैं वाले लेवल, ठीक है। तो ये दो लेवल हैं जो मार्केट में बाइंग जोन का काम करेंगे। बाकी आगे देखते हैं मार्केट कैसा रहेगा। Next crude oil. Crude oil में हमने जैसा देखा प्राइसेस ऊपर और धीरे धीरे मार्केट में करेक्शन। कल कोई स्पेसिफिक व्यू नहीं था, सिर्फ ये था कि मार्केट में आ, थोड़ी सी करेक्शन यहाँ पर एक्सपेक्टेड थी, मार्केट नीचे आया भी, पर बाइंग या सेलिंग करनी है इसको लेकर कोई व्यू नहीं था। उसका रीज़न एक ही था कि मार्केट में अपनी एक स्ट्रेंथ बनी हुई है और इंट्राडे में मार्केट थोड़ा सा वीकनेस दिखा रहा था। अवॉइड करने का थोड़ा एक सजेशन था। मार्केट नीचे आया, कल इवनिंग सेशन में ही मार्केट में थोड़ी सी एक ग्रोथ जब जब बनने लगी थी तब मार्केट ने इंट्राडे के रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर दिया था और जो इस चीज़ का थोड़ा सा इंडिकेशन था कि प्राइसेस अब अपने आप को ऊपर ले जाते हुए नज़र आ सकते हैं। मार्केट में ये ग्रोथ स्टोरी अभी तक कंटिन्यू है और प्राइसेस जहां पर अभी ट्रेड कर रहे हैं, आपसे कल डिस्कस करा था 6865 के लेवल को, इसमें कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है। ये प्राइस अब एग्जैक्ट लेवल 6860 है, ऑलमोस्ट मार्केट बिल्कुल उसी के आसपास आके अपने आप को होल्ड कर रहा है। थोड़ी सी ये पॉसिबिलिटी रह सकती है कि मार्केट करेक्शन दिखा दे, पर फिर से मार्केट ऊपर जाएगा, इसकी हाई एक्सपेक्टेशन अभी चार्ट्स पे नज़र आ रही है। शॉर्ट सेलिंग को क्रूड में स्ट्रिक्टली अवॉइड करें, ये कहीं ना कहीं आपके लॉस को बचाएगा या आपका प्रॉफिट ज़्यादा करा सकता है। दोनों में से एक चीज़ होने के चांसेस बने रहेंगे। क्रूड ऑयल में जो नियरेस्ट सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है वो है सिक्स डबल सेवन ज़ीरो, ये नियरेस्ट लेवल है। इसे अगर किसी वजह से मार्केट ब्रेक करता है तो जहां पर फिर हम जो नेक्स्ट प्राइस देख रहे हैं वो रिवर्सल लेवल है। तो 6770 मेरे हिसाब से ये प्राइस काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मार्केट में इंट्राडे में सपोर्ट का काम करेगा और इसका ब्रेक करना इंट्राडे में क्रूड ऑयल के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रह सकता है।
इसके बाद जो प्राइस है वो है 6480, ठीक है। अब इसमें दो लेवल जो है वो बाइंग जोन के तरीके से काम कर रहे हैं। पहला 6790, ये प्राइस यहाँ पर है। अगर प्राइसेस यहाँ पर या 6800 के आसपास भी मिलते हैं तो मार्केट में बाइंग के लिए ट्राई कर सकते हैं। 6790 के बाद जहाँ पर फिर मार्केट में एक बाइंग जोन है वो प्राइस यहाँ पर है, काफ़ी ज़्यादा नीचे छः छः सौ नब्बे, और इसका स्टॉप लॉस यहाँ पर ज़रूर मेंटेन करना चाहिए। छः छः सौ नब्बे पे जो भी आप ट्रेड लेंगे उसका स्टॉप लॉस यहाँ आप मेंटेन करें। कल का जो लो प्राइस था छः हज़ार छः सौ उनतीस का, ठीक है। इस तरीके से प्राइसेस और ऊपर जाएंगे। इसका एक बार चार्ट में आपको दिखा देता हूँ। मार्केट ऊपर नीचे ऊपर, हो सकता है यहाँ से मार्केट थोड़ी सी करेक्शन दिखा दे, पर जल्दी ही मार्केट और ऊपर के लिए अपने आप को प्रिपेयर करेगा, ऐसी एक्सपेक्टेशन इसमें बनी हुई है, ठीक है। आ, और तो इसमें कोई लेवल नहीं है। कॉपर, कॉपर में कल एक लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल था 631, वो मार्केट में ब्रेक हुआ यहाँ पर। उसके बाद मार्केट ने एक लोएस्ट प्राइस जो कल टच किया छः सौ, वो सॉरी सात सौ चौबीस रुपये पचास पैसे, सात सौ इकतीस को ब्रेक करा, सात सौ चौबीस पचास टच किया। देखिए रिवर्सल लेवल का कई बारी काफ़ी इफेक्टिव होता है, मतलब उस वो बाइंग में हो या सेलिंग में, वो डिपेंड करता है कि मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। मार्केट नीचे आ रहा था, रिवर्सल लेवल 731 पे था, और उसके बाद आपने देखा सात रुपये, साढ़े सात रुपये की मार्केट, नहीं साढ़े छः रुपये बने ना, साढ़े छः रुपये की करेक्शन को मार्केट ने उसके बाद दिखा दिया। तो रिवर्सल लेवल इतना इफेक्टिव हो जाता है कई बार कि उसके ब्रेक करने के बाद सेम डे में मार्केट काफ़ी एक अच्छी ग्रोथ या अच्छा एक डाउनफॉल दिखा दिखा देता है चार्ट्स पे, ठीक है। मार्केट को यहाँ पर एक सपोर्ट मिला। एक्सपेक्टेशन तो ये नहीं थी कि मार्केट इतनी जल्दी एक सपोर्ट ले लेगा कॉपर में, पर उसमें सबसे बड़ा रोल जो रहा है वो क्रूड ऑयल का रहा है। पूरे के पूरे मार्केट का एक जो सिनेरियो हमने देखा उसमें क्रूड ऑयल ने कहीं पर भी अपने आप को रुकने नहीं दिया, और क्रूड ऑयल में जब भी कोई स्ट्रेंथ बनती है तो वो बेस मेटल के लिए एक पॉजिटिव सेंटीमेंट लेके आती है। और क्रूड ऑयल में स्ट्रेंथ का एक रीज़न जो थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है वो ये रह सकता है कि करेंसी मार्केट जो अपने बिल्कुल पीक पे था वहाँ से थोड़ा सा एक करेक्शन इसमें बनता हुआ नजर आया, और अगर मार्केट यहाँ से गिरने लगा तो कहीं ना कहीं क्रूड ऑयल में स्ट्रेंथ तो बनी रहेगी, साथ ही साथ कॉपर के लिए भी एक पॉजिटिव साइन रह सकता है, ठीक है। वैसे कॉपर में एक जगह जहाँ पर एक सेलिंग रेंज नज़र आ रही है उसे हम अभी डिस्कस कर लेते हैं, वो प्राइस है सात सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे। यहाँ पर ये एक सेलिंग रेंज है।
इसका स्टॉप लॉस ऑब्वियसली वही रहेगा जो मार्केट में हम एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल देख रहे हैं, वो प्राइस है 739.20। यहाँ पर ये प्राइस अगर ब्रेक हो जाता है, देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बार समझा देता हूँ कि किस तरीके से मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर अगर सेलिंग करते हैं तो उसका स्टॉप लॉस यहाँ पर आपको मेंटेन करना है सात seven thirty nine point two zero पे। ये रेजिस्टेंस लेवल है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। डाउन साइड में अगर आप कहीं भी बाइंग करते हैं, वैसे बाइंग का ये लेवल नहीं है, 730 या 29 के बीच में अगर मार्केट आता है तो वहाँ पर आप एक ट्राई कर सकते हैं जिसका स्टॉप लॉस 727 पर रहना चाहिए यहाँ पर। तो ये अलग अलग लेवल्स हैं जहाँ बाइंग या सेलिंग कर सकते हैं। मेरे हिसाब से अभी भी कॉपर में किसी ट्रेड को लेने से बचना चाहिए। बहुत स्ट्रांगली मैं कॉपर को रिकमेंड नहीं कर पाऊँगा, मतलब मुझे कुछ ऐसा लग नहीं रहा है कि अभी प्राइसेस ऊपर जाएंगे। हाँ, इतना ज़रूर है कि मार्केट ने अभी सपोर्ट लिया है, ठीक है। अभी सिर्फ ये इंडिकेशन है, बहुत अच्छी स्ट्रेंथ आ गई है, वो चार्ट्स पे अभी बहुत अच्छे से नज़र नहीं आ रहा है। जो लेवल्स बाइंग सेलिंग के हैं वो हमने डिस्कस कर लिए, आपके लिए वो ज़रूर हेल्पफुल हो सकते हैं। ऊपर में 739.20 के बाद जो एक स्ट्रॉन्गेस्ट लेवल नज़र आ रहा है वो रहेगा 754, थोड़ी सी ज़्यादा ऊपर है तो उसका भी इग्नोर कर सकते हैं आज के लिए, ठीक है। नेक्स्ट nifty, nifty में अगर हम देखें मार्केट नीचे की तरफ कंटिन्यू कर रहा था, फिर एक अच्छी रिकवरी आई, यहाँ एक सेलिंग जोन था, प्राइसेस वापस से नीचे, और मार्केट जहाँ पर आ गया है इसमें यहाँ उन्नीस पाँच सौ के आसपास एक बाइंग जोन है। इसने कितने का लो लगा दिया अभी तक, 19,512 का एक लो प्राइस टच हो चुका है और 500 के आसपास का इसमें एक बाइंग जोन है। सिर्फ एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि मार्केट में 390 का, उन्नीस तीन सौ नब्बे का स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करके चलें, वरना आपका जो ट्रेड है लॉन्ग पोजीशन का वो काफ़ी रिस्की बन सकता है, ठीक है। तो एक तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। दूसरा, मार्केट अगर ऊपर जाने लगता है तो इसका जो नियरेस्ट एक रेजिस्टेंस लेवल देख रहे हैं हम वो है उन्नीस छः सौ पैंसठ। यहाँ पर ये प्राइस का ब्रेक होना ही मार्केट में एक अच्छी स्ट्रेंथ लाने की काफ़ी अच्छी एक्सपेक्टेशन दिखा पाएगा और जिसके बाद ये पॉसिबिलिटी बन सकती है काफ़ी ज़्यादा कि मार्केट अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल जो उन्नीस सात सौ सत्तर पर है उसे भी ब्रेक करने की पूरी कोशिश कर सकता है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो निफ्टी में इंपॉर्टेंट नज़र आ रहे हैं। मेरे हिसाब से शॉर्ट सेलिंग को तब तक अवॉइड करना चाहिए जब तक मार्केट उन्नीस तीन सौ नब्बे के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तब तक शॉर्ट सेलिंग अवॉइड करें, ठीक है। नेक्स्ट जिंक, जिंक में भी कॉपर के तरीके का एक ट्रेंड देखा गया और दोनों में कॉपर और जिंक में एक ही रीज़न रहा मार्केट का एक सडन एक रिकवरी का, वो था Crudeoil. Crudeoil में काफ़ी अच्छी एक स्ट्रेंथ देखी गई है और जिसमें ये एक्सपेक्टेशन बन रही है कि मार्केट उस स्ट्रेंथ को और आगे के लिए कंटिन्यू रखेगा।
Zinc में एक और भी इम्पोर्टेंट चीज़ थी कि 1950 का लेवल तो मार्केट ने ब्रेक कर ही दिया था, उसके बाद मार्केट कहाँ तक गया था ये आ, एक बार देख लेते हैं। 18.90, ठीक है, दो सौ अट्ठारह रुपये नब्बे पैसे का मार्केट ने लो प्राइस टच करा। <clears throat> जिंक में एक चीज़ इंपॉर्टेंट और हो गई थी कि मार्केट अपने सपोर्ट, एक जो रिवर्सल लेवल है उसको ब्रेक करने में इसे काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है। ये चीज़ हमने कल भी डिस्कस करी थी कि अगर 1950 ब्रेक हो जाता है तो इसका नेक्स्ट जो बैरियर है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है जिसका ब्रेक करना इतना ईजी नहीं रहने वाला है। और अगर ब्रेक हो जाता है और उसके नीचे सस्टेन करता है तो मार्केट तो जिंक में ज़रूर और अच्छी एक करेक्शन हम देख सकते थे। तो अगर हम पूरे पूरे हम तीनों ही अगर कमोडिटीज़ में एक बार कंसिडर करें, क्रूड, कॉपर और जिंक में, तो सिर्फ कॉपर ने एक रिवर्सल लेवल को ब्रेक करा था और जिसके बाद मार्केट काफ़ी नीचे भी गया और एक रिकवरी अभी रिवर्सल लेवल के आसपास तक आ चुकी है, उसके थोड़ा सा ऊपर, बाकी एक कंसोलिडेशन अभी इसमें पैटर्न रह सकता है। जिंक में थोड़ा सा अच्छी स्ट्रेंथ इसलिए देखने को मिल सकती है अभी आ, क्योंकि इसने अपने रिवर्सल लेवल को ब्रेक नहीं किया, तो एक पॉजिटिव साइन है जो जिंक को थोड़ा सपोर्ट किए हुए है। पहला कि रिवर्सल लेवल को ब्रेक नहीं करा, दूसरा मार्केट ने एक अच्छी रिकवरी दिखाई है जिसमें इंट्राडे में स्ट्रेंथ भी नजर आ रही है। अगर जिंक में आपका कुछ एक सेलिंग का व्यू बनता ही है तो दो सौ तेईस रुपये बीस पैसे ये प्राइस यहाँ पर है, यहाँ एक सेलिंग का जोन नज़र आ रहा है, पर मैं सेलिंग को जिंक में आ, मेरी साइड से ऐसा है कि रहने दें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसके बाद जो लेवल है वो है दो सौ चौबीस रुपये पंद्रह पैसे, यहाँ पर आप उस सेलिंग का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चल सकते हैं, ठीक है। तो एक रुपये तक का ये स्टॉप लॉस है वैसे, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें। और दो सौ चौबीस रुपये पंद्रह पैसे ब्रेक हो जाता है, उसके ऊपर मार्केट सस्टेन भी कर जाता है, तो फिर मार्केट अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल जो दो सौ उनतीस रुपये पचास पैसे पे है उसे भी ब्रेक करने की कोशिश कर सकता है। डाउन साइड में अगर हम देखें तो दो सौ बीस रुपये पचास पैसे मार्केट का नियरेस्ट सपोर्ट लेवल है जो इंट्राडे में काम आएगा। मेरे हिसाब से आज दो सौ इक्कीस रुपये पचास पैसे के आसपास मार्केट में एक बाइंग की जा सकती है दो सौ बीस रुपये पचास पैसे का स्टॉप लॉस मेंटेन करके। और रिवर्सल लेवल में कोई चेंज नहीं है, वो वहीं रहेगा दो सौ सोलह रुपये पचास पैसे पर। Next silver, silver USD, silver USD में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये रही कि मार्केट ने जो करेक्शन कंटिन्यू की हुई थी उसमें कहीं पर भी मार्केट रुका नहीं और इंडियन मार्केट में सेवेंटी थाउजेंड के एक लेवल को मार्केट ने टच कर लिया, ठीक है। यहाँ पर हम चार्ट्स पे एक बार देखते हैं, ये प्राइस मार्केट ने एग्जैक्ट सेवेंटी थाउजेंड का एक लो प्राइस टच किया। सिल्वर में अगर हम देखें तो यहाँ से मार्केट का एक मतलब आज जैसे मार्केट ट्रेड कर रहा है तो इंट्राडे एक स्ट्रेंथ इसे अभी मिली हुई है। पहली चीज़ के शॉर्ट सेलिंग को अवॉइड करना, दूसरी चीज़ के मार्केट का ये वाला प्राइस अभी ब्रेक करना कम से कम आज के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। कल हम एक चीज़ को और डिस्कस कर रहे थे कि अगर फ्रेश लोज लगते हैं तो मार्केट में बाइंग कर सकते हैं, और उसमें सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना था कि मार्केट में अगर क्लोजिंग जो है वो आपके बाइंग प्राइस के नीचे हो तो एग्जिट कर जाना चाहिए, ठीक है। ऐसा ही हुआ, जहाँ पर भी आपने बाइंग करी हो क्लोजिंग काफ़ी ज़्यादा ऑब्वियस सा नज़र आ रहा है कि उसके नीचे ही हुई होगी तो आप एग्जिट कर गए होंगे, ठीक है। और ये तो था इंट्राडे का। आज आप जहाँ पर भी ट्रेड लेते हैं तो मार्केट में आप अपनी अपनी ट्रेड को होल्ड करके रखें। एक स्ट्रेटेजी यहाँ पर ऐसे काम कर सकते हैं, आप जो भी आप होल्डिंग करेंगे और आज अगर मार्केट में एक और लो लगता है तो वहाँ पर आप एडिशनल बाइंग करके चल सकते हैं। और यहाँ पर जो बाइंग का प्राइस है वो 22.50 होना चाहिए अगर मार्केट अपने कल के लो प्राइस को ब्रेक करता है तो, अदरवाइज अपने उस बाइंग के लेवल, बाइंग के ट्रेड को आप होल्ड करके कंटिन्यू कर सकते हैं जो भी आप आज आप बाइंग करें। यहाँ पर और जो चीज़ें ध्यान देने वाली हैं, पहली चीज़ के आज के लिए बाइंग का लेवल 22.80 के आसपास थोड़ा सा सही नज़र आ रहा है और एक सपोर्ट लेवल जो इंट्राडे का नज़र आ रहा है वो 22.75 पे है। ऊपर में एक जगह और जहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है वो प्राइस है 23.15। ये मार्केट में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, ये ब्रेक करते ही सिल्वर के प्राइसेस काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। और इसके बाद जहाँ पर एक रिवर्सल हम देख रहे हैं वो प्राइस है 23.77। ये प्राइस ब्रेक होते ही सिल्वर के लेवल्स काफ़ी अच्छे से अपने आप को ऊपर की तरफ कंटिन्यू करते हुए नजर आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो लेवल्स है मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, 22.75 नियरेस्ट सपोर्ट लेवल और यहाँ पर एक बाइंग जोन 22.80 पे और एडिशनल बाइंग 22.50 पे, उससे पहले या बीच में कहीं नहीं, इसी को होल्ड रखना, भले ही ब्रेक कर जाए कल का लो या ना करे, हो सकता है कि यहीं से टर्न कर जाए, तो वो सब ठीक है। और ऊपर में 23.77 रिवर्सल का लेवल, ये अलग अलग लेवल्स हैं जो सिल्वर में हेल्प करेंगे। शॉर्ट सेलिंग स्ट्रिक्टली आज के लिए अवॉइड करें। Natural gas, natural gas में हमने कल भी डिस्कस करा था कि नेचुरल गैस में प्राइसेस जो है वो थोड़े से स्ट्रॉन्ग, थोड़े से नहीं एक्चुअली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन चुके हैं, जिसमें एक लेवल मेरे ख्याल से यहाँ पर हम एक सपोर्ट का डिस्कस कर रहे थे 23.80 का था मेरे ख्याल से, जो हमने कल डिस्कस करा था, ठीक है। मार्केट ने इसे ब्रेक नहीं करा पूरे दिन और इसके ऊपर अपने आप को होल्ड करके रखा, और अभी जहाँ पर मार्केट ट्रेड कर रहा है वो प्राइस है 231.20।
नेचुरल गैस की गैस के प्राइस अपने लास्ट रेजिस्टेंस लेवल को टेस्ट करने की पूरी पूरी कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं। 235 इसका लास्ट रेजिस्टेंस लेवल है, जिसके ब्रेक करते ही मार्केट में ये चांसेस भी बढ़ जाएंगे कि एक तो उसके ऊपर क्लोजिंग होगी, दूसरा अगर क्लोजिंग भी उसके ऊपर हो जाती है तो आने वाले दिनों में 280 से 300 के बीच के टारगेट लेवल्स सेट हो जाएंगे, जो आने वाले दिनों में जल्दी ही देखने को मिल सकते हैं। तो नेचुरल गैस अपने लिए एक बेस प्रिपेयर कर चुकी है और एक अपसाइड डायरेक्शन हमारे सामने नज़र आ रही है। जो सपोर्ट के लेवल्स नज़र आ रहे हैं उसमें हम बात कर लेते हैं 227, यहाँ पर ये इसका नियरेस्ट सपोर्ट लेवल है जो इंट्राडे का है। जो स्टॉप लॉस हमें बहुत स्ट्रांगली मेंटेन करना चाहिए वो रहेगा दो सौ बीस रुपये पचास पैसे पे यहाँ पर। इसके नीचे एक रिवर्सल लेवल है जो जो 210 पे है यहाँ पर, ठीक है। मेरे हिसाब से दो सौ बीस रुपये पचास पैसे करंट पोजीशन के लिए एक अच्छा स्टॉप लॉस बन के काम करेगा। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो नेचुरल गैस में इंपॉर्टेंट है, बाइंग करके चल सकते हैं। नेक्स्ट गोल्ड, गोल्ड में अगर हम देखें ये वाला लो प्राइस भी ब्रेक हो गया। एक्चुअली ये एसएल के तरीके से ही था मार्केट में, पर जहां पर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है इंट्राडे में बाइंग आई आ चुकी है। अब फ्रेश बाइंग जहां पर भी आपने की हुई हुई है या कर सकते हैं, उसके लिए स्टॉप लॉस कल के लो प्राइस को अब आप मेंटेन कर सकते हैं 1922, आप इसे मान सकते हैं 22.50, यहाँ पर आपका एक स्टॉप लॉस आप मेंटेन करके चल सकते हैं। किसी वजह से यूएसडी आईएनआर में एक अच्छी करेक्शन अगर देखने को मिलती है आज ही आज में, तो ये भी पॉसिबिलिटी बन जाएगी कि मार्केट शायद इस लो प्राइस को एक बारी ब्रेक कर, करता हुआ नजर आ जाए, ठीक है। तो वैसे तो गोल्ड में अभी के लिए गोल्ड से अच्छा रहेगा कि आज आज में आप सिल्वर में ट्रेड करें अगर आपको लॉन्ग पोजीशन में रहना है तो, ठीक है। शॉर्ट में रहना है तो मेरे हिसाब से आप दोनों ही अवॉइड करें, तो क्योंकि गोल्ड में कुछ ऐसा है कि गोल्ड ने उतनी अच्छी करेक्शन नहीं दिखाई है जितनी सिल्वर ने दिखाई है पिछले कई दिनों, और गोल्ड में अगर ग्रोथ आती है तो मेरे हिसाब से सिल्वर में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखी जा सकती है आज के लिए। बाकी देखते हैं, मार्केट है, पॉसिबिलिटीज़ जो नज़र आ रही हैं वो आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। 1924 इसका आज का एक सपोर्ट लेवल है, यहाँ पर ये ब्रेक करने पर मार्केट और ज़्यादा करेक्शन दिखा सकता है। जहाँ पर बाइंग रेंज है वो 1926 का लेवल है, ठीक है। नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है 1941 यहाँ पर। इससे भी नेक्स्ट जो लेवल है वो रिवर्सल लेवल है, वो है 1961, वो रिवर्सल लेवल है, ठीक है। ये तो हमने लेवल्स डिस्कस कर लिए। अब 26 का अगर हम बाइंग करते हैं 26 के आसपास यहाँ पर, तो मार्केट में 24 को ना चाहकर 22.50 को हम स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलें, ये एक तरीका है। दूसरा, जहाँ सेलिंग रेंज नज़र आ रही है, पहली सेलिंग रेंज नज़र आ रही है 36 पे, यहाँ पर अगर मार्केट आता है तो सेल कर सकते हैं 1936 पे, जिसका स्टॉप लॉस 1941 पे रहना चाहिए। किसी वजह से 1941 ब्रेक होता है तो जो नेक्स्ट सेलिंग जोन है वो 1951 पे है, उसका स्टॉप लॉस 1961 पे रहना चाहिए। ये अलग अलग लेवल्स हैं, पर मेरा ये मानना है कि गोल्ड में या तो इवनिंग में कुछ व्यू अगर चेंज होता है तो हम अपडेट ले सकते हैं, अदरवाइज़ अभी के लिए आ, कोई ट्रेड ना लें, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो ये था मेरा वीडियो इन सब स्क्रिप्ट्स पर। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।